बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा अब हम देखेंगे कि हम जो ये ऑटो कैड 2014 जो हम यूज़ कर रहे हैं, इसको हम इंस्टॉल करना है हमने। तो सबसे पहले तो हमें इसका क्रैक वर्जन चाहिए होगा। तो वो हम किसी भी सॉफ्टवेयर से जाके किसी भी सॉफ्टवेयर के वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। बड़ा कॉमन सा सॉफ्टवेयर है ये। इसमें कोई जो है बहुत ज़्यादा आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। मुख्तलिफ़ वेबसाइट है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मेक श्योर आपने करना है कि आपका जो सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर रहे हैं वो ऑटो कैड टू थाउज़ेंड फोर्टीन हो और उसके बाद इसका जो क्रैक हो वो भी साथ आपको अवेलेबल हो। तो ये एक मैंने वेबसाइट निकाली है, इसमें भी आपको मिल जाएगा गेट इन टू पी और इसके अलावा मुख्तलिफ़ और वेबसाइट्स हैं, बेतहाशा वेबसाइट हैं जहाँ से मर्ज़ी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे हम भी एक लिंक प्रोवाइड कर दें आपको, ताकि आप भी इधर से भी डाउनलोड कर सकें अगर आपको नहीं मिलता तो। इसके अंदर हम देख रहे हैं कि हमें काफ़ी इंफॉर्मेशन ऑटो कैड के बारे में, वेबसाइट के बारे में मिल भी रही है कि ऑटो कैड किस तरह इंटरफेस कैसा है उसका, यहाँ आपको इंटरफेस नज़र आ रहा है उसका। उसके बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपकी कंपेटिबिलिटी आपके सॉफ्ट सिस्टम की उसके साथ है कि नहीं है। ऑटो कैड टू थाउज़ेंड फोर्टीन मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ कि इसके अंदर आप देखें तो आपको सिर्फ टू जी बी रैम अपने सिस्टम में रिक्वायर्ड चाहिए, छः G B free hard disk होनी चाहिए, ड्यूल कोर प्रोसेसर हो उससे भी चल जाएगा, विंडो एट, सेवन और एक्स पी ये सब पे चल जाता है। और ये इधर दो जो है पैकेजेस में अवेलेबल होता है हमारे पास, एक थर्टी टू बिट के लिए भी होता है, थर्टी टू बिट विंडो के लिए, और सिक्सटी फोर बिट दोनों के लिए अवेलेबल है यहाँ पे, ठीक है। तो ये सब आपने डाउनलोड करना है सॉफ्टवेयर, और इसके अलावा और भी मुख्तलिफ़ किस्म के सॉफ्टवेयर यहाँ पे अवेलेबल होंगे, लेकिन आपने जो वर्जन इसका लेना है वो टू थाउज़ेंड फोर ही फोर्टीन ही लेना है, क्योंकि ये आपके लिए तो इसका इंटरफेस जो है वो नया है, जो लेटेस्ट चल रहे हैं उसके साथ का है, मगर जो इसका कैपेसिटी है चलने की और जो इसका लोड है वो उतना नहीं है जितना एडवांस बिल्कुल जो हमारे 2019 या 18 आ रहे हैं। सिस्टम की कैपेसिटी भी देख के हमने चलना है, तो इस वजह से हमने वो चीज़ पहले सीखनी है जिसमें हम इजीली काम वर्क भी कर सकें। तो ऑटो कैड टू थाउजेंड फोर्टीन जो है वो अगर आप सीख लेते हैं तो आप उससे लोअर वर्जन पे भी का, भी काम कर सकते हैं, उससे हायर वर्जन पे भी काम कर सकते हैं। तो ये इसका बेनिफिट है। तो इस वजह से हम ये सॉफ्टवेयर सीखेंगे। आपने इसको एज it is download कर लेना है वहाँ से किसी भी वेबसाइट से, और इसको पैच करने का एक तरीका होता है। ये सबसे पहले आपने ध्यान रखना है, आपने इसको इंस्टॉल करना है। इसके इंस्टॉल करने के साथ आपको इसके क्रैक के साथ आपको एक इसका सीरियल नंबर मिलेगा, वो आपने लिख देना है सीरियल नंबर। उसके बाद आपने ये ध्यान रखना है, आपने इसको जब पैच करना है तो आपने जो इसको पैच करने से मुराद ये है कि ये फ्री नहीं होगा। जो आप इंस्टॉल करेंगे ना थर्टी डेज़ का ट्रायल देंगे, वो आपको कहेंगे कि थर्टी डेज़ का ट्रायल है और आपने इसके बाद इसको जो है ना परचेज़ करना है। हमने इसको फिर क्रैक करना है, क्रैक भी इसके अंदर अवेलेबल होगा इस फाइल के अंदर। तो या तो आप अलहदा से डाउनलोड करेंगे इसके साथ या इसके पैकेज के अंदर ही अवेलेबल होगा, दोनों में से एक ऑप्शन होंगे। तो पैच के बगैर हमने इसको नहीं चलाना, हमने पैच करके चलाना है ताकि हमें कोई आगे प्रॉब्लम ना आए। तो इस वजह से हमने इसको पैच करने का तरीका जो है वो सीखना है, वो हम फर्दर सीखेंगे भी। वो एक जो है एक मेथड है, लेंथी मेथड है थोड़ा सा पैच करने का, उसमें हमें थोड़ा सा इसके साथ जो है ना थोड़े फेमिलियर होना पड़ेगा पहले ऑटो कैड के साथ, और पैच करने का तरीका जो है वो हम सीखेंगे साथ साथ इसके। लेकिन उससे पहले आपने करना है इंस्टॉल कर लेना, आपने इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने जब पैच करना शुरू करना है तो आपने इंटरनेट इंटरनेट ऑफ कर देना है। वो हम आगे सीखेंगे किस तरीके से पैच करना है, वो मैं एक इस इसी कंप्यूटर में आपको सिखा भी दूंगा किस तरीके से हमने इसको पैच करेंगे। मगर अब फ़िलहाल के लिए आपने इसको इंस्टॉल करना ज़रूरी है आपके लिए, ठीक है। आपने इंस्टॉल कर लेना है, आपने इसके साथ बाकी चीज़ें जो हैं जो फीचर्स मिल रहे हैं बेशक वो ना इंस्टॉल कर ले करिएगा, सिर्फ ऑटो कैड ही इंस्टॉल करिएगा आप, ठीक है। तो इसके साथ बाज़ औक़ात वो मुख्तलिफ ऑप्शन दे रहे होते हैं कि आप डिस्प्ले सेटिंग और ये भी चीज़ें फलाना ढिमकाना, ये भी चीज़, सारी चीज़ें इंस्टॉल कर रहे हैं, लेकिन आपने वो नहीं करना, आपने सिर्फ ऑटो कैड पे फोकस रखना है, ठीक है। ये जो है जितनी जल्दी हम इंस्टॉल कर लेंगे उतना ही हमारे लिए सीखने में बेनिफिशियल होगा।